हेलो एवरीवन, मैं साधना बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आप लोगों का अपने चैनल Yummy pakao Yummy khao and vlog। आज की रेसिपी मैं लेके आई हूँ मूंगफली की chikki. बिल्कुल हम मार्केट के जैसे बनाएंगे मूंगफली की chikki. तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं ले ली हूँ 400 ग्राम मूंगफली और गैस पे मैं रख दी हूँ कढ़ाई और इस मूंगफली को हम कढ़ाई में डाल देंगे और मैं इसे मीडियम टू स्लो आंच पे ही भूनूंगी। कभी मीडियम कर देंगे, कभी स्लो कर देंगे और इस तरीके से हम मूंगफली को भूनेंगे जिससे ये बिल्कुल क्रंची सा हो जाए। हमें क्रंची सा मूंगफली चाहिए। तो मैं इसको चलाते हुए अच्छे से भून ले रही हूँ। आप सिम आँच पे थोड़ी देर के लिए रोक भी सकते हैं, लेकिन चलाते रहिएगा तो अच्छे से ये भून जाएगा और इसमें से ना चटकने की आवाज़ आने लगती है जब ये पकने लगता है। और हम इस तरीके से मूंगफली को ना उठा के चेक भी कर सकते हैं। तो ये अभी नहीं है हुआ है क्रंची सा, अभी बहुत सॉफ्ट है। तो हम इसे और भून लेंगे। इसका छिलका बिल्कुल निकल जाता है जब ये भून जाता है तो, और बिल्कुल टच करने से ही क्रंची सा लगता है। या आप चाहें तो खा के भी देख सकते हैं। तो देखिए इसका छिलका बहुत आसानी से निकल गया और छूने से ही पता चल रहा है कि क्रंची सा हो गया है। आप खा के भी पता कर सकते हैं। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम मैं बंद कर दे रही हूँ और इसको हम अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। तो जब ये ठंडा हो जाएगा ना तब इसका हम छिलका निकालेंगे। तो ये मूंगफली हमारी ठंडी हो चुकी है। आप चाहें तो इसे हाथों से भी इस तरीके से मसल मसल के इसका छिलका निकाल सकते हैं। ये हाथों से भी मसलने से ना निकल जाता है, या आप किसी कपड़े से भी निकाल सकते हैं, कपड़े पे रख के। तो देखिए इस तरीके से भी आप निकाल सकते हैं, मैं बता रही हूँ। कपड़े पे ना हम मूंगफली को डाल देंगे और इसको अच्छे से हम रगड़ेंगे ना तो सारी छिलके आसानी से निकल जाएंगे। तो मैं इसमें बहुत ही अच्छे तरीके से प्रॉपर बताऊंगी कि आप इस तरीके से बनाइएगा तो मूंगफली की जो chikki है ना बहुत ही बढ़िया बनेगी, बिल्कुल मार्केट जैसी घर में हम बना के तैयार कर सकते हैं। बिल्कुल टिप्स और ट्रिक्स के साथ मैं बताऊंगी। तो यहाँ पे मूंगफली को ना हम इस तरीके से रगड़ लेंगे कपड़े पे तो इसके छिलके बहुत आसानी से निकल जाते हैं। या आप इस तरीके से कपड़े को इकट्ठा कर लीजिए, चारों तरफ से हम कपड़े को इस तरीके से पकड़ लेंगे और एक हाथ से हम इस तरीके से मूंगफली को रगड़ेंगे तो सारे छिलके बहुत ही आसानी से निकल जाएंगे। आपको जो भी आसान तरीका लगे आप उस तरीके से इसके छिलके निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मूंगफली के जो सारे छिलके हैं निकल चुके हैं। अब इसे हम छिलकों से अलग कर लेते हैं मूंगफली को। तो आप इसको छान के और अलग कर लीजिएगा।
और अलग करके हम उसे एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे। तो इस तरीके से हमें मूंगफली को साफ़ कर लेना है, छिलकों से अलग कर लेना है। और यहाँ पे मैं इसको क्रश करूँगी, क्योंकि कुछ दाने ना इसके बहुत खड़े खड़े हैं, यानी ये साबुत हैं। तो यहाँ पे मैं ग्लास से ही दबा रही हूँ मूंगफली को, तो ये क्रश हो जाते हैं बहुत ही आसानी से। तो इस तरीके से हम सभी मूंगफली को दबा दबा के क्रश कर लेंगे। ज़्यादा क्रश नहीं करना है, तोड़ना नहीं है हमें इसे, बिल्कुल महीन नहीं करना है, लेकिन इतना करना है कि जो साबुत मूंगफली है वो अलग हो जाए। मैं इस तरीके से करूँगी। अगर साबुत भी रह जाए तो कोई बात नहीं, लेकिन जब अलग हो जाते हैं ना तो वो अच्छे लगते हैं देखने में। तो ये देखिए अलग हो चुके हैं और कुछ मूंगफली के दाने ना क्रश हो चुके हैं, महीन सा हो चुका है, तो कोई बात नहीं। चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं। तो यहाँ पे मैं ले ली हूँ 400 ग्राम गुड़। मैं जितना मूंगफली ली हूँ उतना ही गुड़ भी ली हूँ। और प्लेट में मैं घी लगा ली हूँ पहले से ही, क्योंकि हमारी जो Chikki है ना वो जब बनती है तो हमें फटाफट उस समय करना पड़ता है। तो यहाँ कढ़ाई पे मैं एक चम्मच घी डाल दी हूँ और इसमें गुड़ को भी डाल देंगे और इसमें एक छोटे कप से मैं पानी भी डालूँगी। तो एक कप मैंने यहाँ पे पानी यूज़ किया है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें इसकी चाशनी बहुत कड़क सी बनानी है, तभी जाके मूंगफली का जो Chikki है ना बिल्कुल कुरकुरा बनेगा। तो इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे मैं गैस का फ्लेम मीडियम रखी हूँ। और ये देखिए गुड़ अच्छे से मिक्स हो चुका है, मेल्ट हो चुका है। तो हमें कैसे पता चलेगा कि हमारी गुड़ की जो चाशनी है वो बिल्कुल रेडी हो चुकी है? तो चलिए चेक करके मैं बताती हूँ कि आप इस तरीके से पता कर सकते हैं। थोड़ी सी चाशनी आप ले लीजिए चम्मच में और पानी में डाल के देखिए। तो देखिए पानी में डाल दी ना, ये चारों तरफ फैल गया। तो ये अभी चाशनी रेडी नहीं है, अभी हमें और पकाना है चाशनी को। तो हम इसे और पका लेंगे और बीच बीच में हम इसी तरीके से चेक करते रहेंगे। तो फिर से मैं चेक कर रही हूँ पानी में थोड़ी सी चाशनी डाल के इस तरीके से। और जब चाशनी को हम इकट्ठा करते हैं ना तो इकट्ठा हो जाती है और कड़क सी हो जाती है, लेकिन ये अभी रेडी नहीं हुआ है। तो चाशनी को मैं कुछ देर और पकाऊंगी। तो इस तरीके से आपको पता चल जाएगा कि चाशनी कब रेडी हुई है, अगर आप बीच बीच में चेक करते रहेंगे तो पानी में डाल डाल के। फिर मैं यहाँ पे एक बार चेक कर रही हूँ, तो ये देखिए डालते ही ना इकट्ठा सा हो गया बिल्कुल। ये देखिए बिल्कुल कड़क सा हो गया। और जब इसको हम ना पकड़ के ऐसे छोड़ेंगे तो इसमें से आवाज़ सी आएगी, और जब हम इसे तोड़ेंगे तो बिल्कुल ये कट से टूट जाएगा। तो इसका मतलब कि बिल्कुल रेडी हो चुका है। अगर ये नहीं टूट रहा है तो इसका मतलब कि चाशनी हमारी रेडी नहीं है, उसे आप और पका लीजिएगा अगर नहीं टूटे तो। लेकिन ये जो है ना, मैंने इसको जब पकड़ के तोड़ा तो आसानी से ये टूट गया क्रक सा। तो उस तरीके से हमें चाशनी चाहिए मूंगफली की Chikki बनाने के लिए, तभी हमारी मूंगफली की जो Chikki है ना बहुत ही बेस्ट बनेगी। मैं थोड़ा सा पेस्ट और डाल दे रही हूँ आपको दिखाने के लिए।
कि ये बिल्कुल कड़क सी हो चुकी है। और गैस का फ्लेम हम स्लो कर देंगे यहाँ पे गैस जब हम चाशनी चेक करेंगे तो, नहीं तो चाशनी बहुत ही ज़्यादा पक जाएगी। ये देखिए बहुत ही आसानी से टूट जा रहा है, कड़क सा हो गया है। तो ये चाशनी जो हमारी है ना अब बिल्कुल रेडी हो गई है। तो इस तरीके से आप पता कर सकते हैं कि हमारी चाशनी रेडी हो गई है। अब उसे हमें और पकाने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए बिल्कुल कड़क सा टूट गया। तो इस तरीके से हमें इतनी चाशनी चाहिए। अब यहाँ पे मैं मूंगफली डाल दे रही हूँ इस चाशनी में और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये जो प्रोसेस है ना फटाफट करना है, थोड़ा स्पीड में करना है, जल्दी जल्दी, नहीं तो ये ना जो हार्ड होने लगता है चाशनी और ये मूंगफली। अब इसको हम फटाफट मिक्स कर देंगे और गैस का फ्लेम मैं यहाँ पे बंद कर दी हूँ। अब प्लेट में जिसमें हमने घी लगा के रखा हुआ है उसमें हम जल्दी से पलट लेंगे मूंगफली और चाशनी को। ये प्रोसेस हमें फटाफट करना है, नहीं तो ये इकट्ठा होने लगेगा और जमने लगेगा। अब इसे हम चारों तरफ प्लेट में फैला देंगे। तो इस तरीके से मैं चारों तरफ प्लेट में फैला दे रही हूँ। इस तरीके से आप बनाइएगा तो आपकी जो मूंगफली की chikki है कभी ख़राब नहीं बनेगी और बहुत ही परफेक्ट बनेगी। तो देखिए मैंने इसे चारों तरफ से फैला दिया है। अभी भी ये बहुत गर्म है तो इसे हल्का सा ठंडा होने देते हैं। जब हल्का सा ये गर्म रहेगा तब इसमें हम कट का मार्क लगाएंगे। अभी मैं इसको चारों तरफ से फैला ले रही हूँ पूरे प्लेट में। तो इस तरीके से मैंने इसको प्लेट में फैला लिया है। तो देखिए इसका कलर कितना बढ़िया आ रहा है ना। आप लोगों को रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट्स में बताइएगा। तो यहाँ पे मैं चेक चेक कर रही हूँ, <laughs> ये हल्का सा भी गर्म है। अब इसमें हम कट का मार्क लगा लेंगे, क्योंकि जब ये बहुत ठंडा हो जाएगा ना तो बहुत हार्ड हो जाएगा, फिर कट नहीं हो पाएगा। तो इसमें मैं हल्का से गर्म में, ऊपर से देखने में ही लगे कि हल्का सा सॉफ्ट है, ज़्यादा सॉफ्ट में भी नहीं। उसी समय हम कट का मार्क लगा लेंगे। जिस अनुसार आपको शेप बनाना है उस अनुसार आप इसे काट सकते हैं। मैं चरकोर पीस करूँगी, तो मैंने इस तरीके से लंबे लंबे साइड में और फिर इसको घुमा के इस साइड में भी कट कर लिया है। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा बेल आइकन के साथ। तो यहाँ पे मैंने सभी chikki को कट कर लिया है। ये देखिए थोड़ा सा हार्ड भी हो चुका है। तो इसके पीसेस आप अपने अनुसार रख सकते हैं, मनपसंद जैसे आप चाहें वैसे काट सकते हैं। अब इस तरीके से भी मैं दूसरे साइड से भी कट कर लूँगी, कट का मार्क लगा दूँगी। इस तरीके से हमें कट का मार्क लगा देना है। अगर आप इस ट्रिक और टिप्स से बनाइएगा ना तो आपकी मूंगफली की chikki बहुत बढ़िया बनेगी, बिल्कुल मार्केट जैसी। आप घर में बहुत ही टेस्टी बना के तैयार कर सकते हैं।
अब इसे हम ना पूरी तरह ठंडा होने देंगे, कट का मार्क लगा के छोड़ देंगे। जब ये बिल्कुल ठंडी हो जाएगी तो बिल्कुल कड़क सी हो जाएगी, तब हम इसे प्लेट से निकालेंगे, अभी नहीं निकालेंगे। और जब ये कड़ी हो जाएगी तो प्लेट से निकलने में भी थोड़ी दिक्कत होती है। तो आप किस तरीके से आसानी से निकाल सकते हैं आगे मैं वो भी बताऊंगी। इसको पूरी तरह से ठंडा हो जाने देते हैं पहले। तो देखिए बहुत अच्छे से ठंडा हो चुका है। जितनी देर में ठंडा हो उतनी देर के लिए आप इसे छोड़ दें। आप किसे कैसे हम इसे निकालेंगे, क्योंकि जब बहुत कड़क हो जाता है तो नहीं निकलता है। देखिए गैस हम ऑन कर लेंगे, फ्लेम स्लो कर देंगे और उसके ऊपर ये प्लेट रख के हम चारों तरफ घुमा लेंगे। जब ये हल्की नीचे से गर्म हो जाएगी ना तो बहुत ही आसानी से ये निकल जाएगा, ज़रा सा भी दिक्कत नहीं होगी निकलने में। तो इस तरीके से चारों तरफ से घुमा के हम प्लेट को गर्म कर लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से निकल जाएगी। फिर इस तरीके से आप इसके पीसेस को निकाल सकते हैं। है ना आसान तरीका। आप इसे मूंगफली की Gajak भी बोल सकती हैं, Chikki भी बोल सकते हैं, इसको हम दोनों नामों से बुला सकते हैं। तो मैं इसके लिए कुछ टिप्स बता रही हूँ। जब हम चाशनी को, मूंगफली और गुड़ की चाशनी को जब हम निकाल लेते हैं ना प्लेट में, तो इसको फैलाने के लिए आप एक छोटी सी कटोरी ले लीजिए और उसके पीछे वाले साइड में घी लगा लीजिए और उस कटोरी से भी आप इसको अच्छे से चारों तरफ फैला सकते हैं, जिससे बहुत आसानी से ये फैल जाएगी। इससे आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। आप चाहें इससे भी फैल जा रहा है, मैं जिससे कर रही हूँ, और आप वो तरीका भी अपना सकते हैं, बहुत इजी तरीका है। और यहाँ पे कट करने के लिए जब हल्का सा गर्म रहे तभी हम कट करेंगे, बिल्कुल ठंडा में नहीं करेंगे। तो यहाँ पे मैं नाइफ़ में लगा ली हूँ घी, इससे बहुत आसानी से कट जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। तो नाइफ़ में घी लगा के ही आप इसको काटें, क्योंकि हल्का गर्म है तभी हम कट करेंगे, नहीं तो ठंडा होने के बाद ये बहुत हार्ड हो जाता है। तो कुछ टिप्स और ट्रिक जो हम अपनाएंगे ना छोटी-छोटी, तो हमारी जो मूंगफली की ये Gajak या Chikki कहिए बहुत ही टेस्टी बनेगी और बिल्कुल मार्केट जैसी बनेगी। तो आप लोग भी बनाइए इस तरीके से और एंजॉय कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, thanks for watching.